नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। दो दिन में 500 पॉइंट की तेज़ी के बाद Nifty 50 आज शांत होता हुआ नजर आता है और मेरे हिसाब से ये जो 0.33% की गिरावट देखने को मिल रही है, लोग खुश हो रहे होंगे कि अच्छी बात है, थोड़ा सा नीचे आना ज़रूरी भी था क्योंकि अतिशय अच्छा नहीं होता है। अगर अतिशय तेज़ी आती है तो बाद में प्रॉब्लम हो सकता है। थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है, मेरे हिसाब से अच्छी बात है, प्रॉफिट बुकिंग होती हुई नजर आती है। निफ्टी बैंक 0.41% ऊपर है, यहाँ पर आज हमें शानदार तेजी देखने को मिली थी, लेकिन ओवरऑल प्रॉफिट बुकिंग लास्ट में हो गई है। निफ्टी मिड कैप 0.75% ऊपर नजर आता है। एडी रेशियो के बारे में बात करें तो ओवरऑल आज हमें मार्केट डिक्लाइन के फेवर में जाता हुआ नजर आया। कमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल में 1% की गिरावट है, नेचुरल गैस 2.5% ऊपर है, गोल्ड 0.2% ऊपर है और सिल्वर में भी 1% की तेजी दिखाई पड़ती है। करेंसी के बारे में बात करें तो कुछ दिनों से रुपी में आपको स्ट्रेंथ लगातार बढ़ती हुई नजर आती थी, तो थोड़ा सा रिवर्सल देखने को मिल रहा है, रुपी थोड़ा सा वीक होता हुआ यहाँ पर नजर आता है। ग्लोबल इंडाइसेस के बारे में बात करें तो ग्लोबल इंडाइसेस भी पॉजिटिव नजर आते हैं, हर जगह पर हरियाली नजर आती है। निफ्टी के चार्ट पर हमें क्लियरली नजर आता है, शुरुआत में आपको ये तेजी कंटिन्यू रहती हुई नजर आई थी। 17,200 के भी ऊपर आपको Nifty 50 जाता हुआ नजर आया, उसके बाद आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। ऊपर के लेवल से 150 पॉइंट का करेक्शन दिखाई पड़ता है। डेली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे ऊपर के लेवल से करेक्शन देखने को मिला है, लेकिन कोई बड़ी टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि फिलहाल तीन दिन में ही बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिली है। तकरीबन 16,600 के लेवल से निफ्टी भागता हुआ नजर आता है। 17,200 के बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग होता है, तो ये अच्छी बात है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा साइडवेज मूवमेंट नजर आ सकता है। शॉर्ट टर्म के लिए 17,000 का लेवल स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह नजर आएगा। अगर बाय चांस वो लेवल टूट भी जाता है तो 16,900 का जो लेवल है, इसका जो लो है वो हमें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह नजर आ सकता है। तो ओवरऑल व्यू अभी भी बुलिश ही चल रहा है, डरने की कोई बात यहाँ पर फिलहाल तो नजर नहीं आती है। मार्केट बुलिश है, इंडेक्स लेवल पे आपको भारी तेजी नजर आती है। बाकी स्टॉक स्पेसिफिक में कुछ अपॉर्चुनिटीज आपको ईजिली मिल सकती है। न्यूज़ के बारे में बात करें तो GMR Infra के बारे में न्यूज़ है। GMR to invest 500 crore in metro railing project to Hyderabad airport. तो GMR Infra के शेयर होल्डर्स के लिए एक अच्छी बात बनकर आती है। एनसीसी के लिए भी एक अच्छी बात है। एनसीसी ने नए ऑर्डर मिले हैं अगस्त में 877 करोड़ के, तो एनसीसी शेयर होल्डर्स के लिए एक अच्छी बात है। ईपीएल के शेयर प्राइस में हमें तेज़ी देखने को मिली है Colgate के साथ जब से उसने पार्टनरशिप की है for creation of recyclable toothpaste tubes, तो ईपीएल के लिए भी अच्छी बात है। और Colgate भी फिलहाल आपको स्ट्रॉन्ग नजर आता है। हमने एक ट्रेड वहां पर आपको शेयर किया है Telegram Channel पर, जो कि आप देख सकते हैं। वहां पर एक अच्छा खासा हमें रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, अच्छे चांसेस हैं कि स्टॉक हमें 1800 की तरफ भागता हुआ नजर आ सकता है।
ऑटो सेल्स के नंबर आ चुके हैं। टीवीएस मोटर के सेल्स हमें 4.2 परसेंट बढ़ते हुए नजर आए हैं, अच्छी बात है। फिलहाल ऑटो सेल्स के नंबर इतने अच्छे नहीं आए हैं कि यहाँ पर आपको रेयरली कुछ ही कंपनीज ऐसी हैं जिसमें आपको राइज देखने को मिल जाता है। महिंद्रा एंड महिंद्रा ऑटो और ट्रैक्टर सेल्स दोनों में गिरावट देखने को मिल रही है। सेमी कंडक्टर चिप्स का लोचा चलता हुआ नजर आता है। हर एक कंपनी की यही प्रॉब्लम चल रही है। ग्लोबल ऑटो इंडस्ट्री में आपको ये प्रॉब्लम चलती हुई नजर आती है। मारुति सुजुकी के सेल्स 19.5 परसेंट नीचे आते हुए नजर आते हैं। मारुति में अगर आप निवेश नहीं भी करना चाहते तो भी इसके सेल्स नंबर देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मारुति के सेल्स नंबर रिप्रेजेंट करते हैं कि पूरी Auto Sector में क्या चल रहा है, क्योंकि 40 से 50 परसेंट का पैसेंजर व्हीकल का मार्केट शेयर मारुति के पास है। अगर लोग यहाँ पर मारुति के शेयर गाड़ी नहीं खरीदे, मारुति का जो ऑटो सेल्स का नंबर है नीचे जा रहा है, तो उसका सिंपल मतलब है कि लोग फिलहाल यहाँ पर गाड़ियाँ नहीं खरीद रहे हैं। भारी गिरावट आपको सेल्स में दिखाई पड़ती है। सेम इशू इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के शॉर्टेज दिखाई पड़ती है। टाटा मोटर्स के कार सेल्स में गिरावट देखने को मिली है, सेवन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट नजर आती है। अशोक लेलैंड ने 9360 यूनिट्स का सेल किया है, 8.2 परसेंट का इंक्रीज देखने को मिला है, तो ये एक अच्छी बात है। एस्कॉर्ट्स का ट्रैक्टर का सेल्स भी हमें नीचे जाता हुआ नजर आता है, 13 परसेंट से ज़्यादा की गिरावट नजर आती है, क्योंकि मानसून एक्टिविटी में स्लो डाउन देखने को मिला है। एक्सपेक्टेड है कि आगे आने वाले एक दो महीनों में आपको मानसून बेटर देन एक्सपेक्टेड दिखाई पड़ सकता है। जो एवरेज होता है उससे ज़्यादा हमें यहाँ पर मानसून दिखाई पड़ सकता है। पहले भी एक्सपेक्टेशन एक्चुअली यही थी, लेकिन हमें स्लो डाउन देखने को मिला। बजाज ऑटो के सेल्स में हमें 1.1 परसेंट का राइज देखने को मिलता है। तो ओवरऑल आप देख पाएंगे Auto Sector की हालत खराब चल रही है। दो चीज़ें, एक तो सेमीकंडक्टर का इशू चल रहा है और बाकी कमोडिटी के प्राइसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। सिर्फ निवेशक के लिए नहीं, एज अ कस्टमर भी ये अच्छी बात नहीं है। एज अ कस्टमर भी जब आप गाड़ी खरीदने जाएंगे तो प्राइसेस ऑलरेडी बढ़ चुके हैं, दो तीन बार तो ऑलरेडी बढ़ चुके हैं और फिलहाल वापस बढ़ने भी वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें अच्छी बात नहीं है। तो Auto Sector में अगर कोई शॉर्ट टर्म की यहाँ पर ऑफकोर्स सोच रहे हैं एक दो महीना, दो तीन महीना, चार पाँच महीना, तो यहाँ पर फेवरेबल सिचुएशन नजर नहीं आती। लेकिन अगर कोई लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो यहाँ पर सोच सकते हैं इन्वेस्ट करने के बारे में, क्योंकि अच्छी कंपनी का जब बुरा समय चलता है तो इन्वेस्ट करने का अच्छा मौका होता है। लेकिन आपका विजन लॉन्ग टर्म होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कमोडिटी का बुल रन कब तक चलेगा ये कोई बता नहीं सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.